हलो एव्रीवन वेलकम बेक तो मैं यूटूब चैनल दमायास हिंदी आज की वीडियो में गईज में आपको नूट्रा फर्स्ट ब्रांड के अंडर आई क्रीम के बारे में रिव्यू दूंगी तो ये वीडियो आपके लिए बहुती ज्यादा अमेजिंग और इंपोटेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को देखना ना भूले चैनल को लाइक और सुस्क्राइब कर दे बैल आइकन पर प्रेस कर दे जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं उनका नूटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए दोस्तों बेना टाइम वेस्ट के उपन बात कर लेते हैं नूटर फर्स्ट ब्रांड के अंडर आय क्रीम के बारे में ये क्रीम गई साबके आँखों किसे डाक सरकल को रिमूव करती है पफिन इसको रिमूव करने में मदद करेगी और आपकी आँखों को हेल्थ बलकि आपके आँखों की तचाकों हेल्थी बनाये में मदद करता है यूज करने का तरीका तो गईस इस अंडर आई क्रीम को आप सुबह साम दोनों टाइम इस्तमाल में ले सकते हैं रात में सोने से पहले आपको ये क्रीम लगानी है तो आपको काफी जल्दी और अच्छा इसका मिलेगा लेकिन ध्यान रखें गईस आँखों के अंदर नहीं जाना चाहिए इस चीर का आपको विशेज रुप से ध्यान रखना है वैसे तो गईस ये क्रीम आपके स्किन को कोई लुकसान नहीं पहुचाएगी लेकिन इसे इस्तमाल में लेने के बाद आदि आपको परड़ेज सकते हैं वो आपकी चोईस के उपर डिपैंड करता है मैं तो गईस आपको यही सज़ेश्ट करूंगी कि जहां भी आपको सस्ता फोड़ेवर मिले आप इसे वहीं से परचेज करें वैसे तो गईस हमने दिस्किप्शन बॉक्स में भी इस प्रोड़क्ट का लि पर उसका इस्तिमाल करते हैं तो ने साइड एफेक्ट होने लगते हैं इसका मैंडीजन यह है कि आपने एक एक्सपारी प्रोड़क्ट का इस्तिमाल किया है तो अब इसी बात है गईस उसका साइड एफेक्ट तो होना ही होना है तो हमेशा ध्यान रखना है कि हाँ जो भी तो आपन को चेक करनी ही करनी है काफी जाधा अच्छी क्रीम है गैस जो के आपके आँखों की तुचा को हेल्थी बनाएगी खुबसुरत बनाने में मदद करेगी बस याद रखे अगर आपकी इसकिन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है आपकी स्किन को हर कोई क्रीम सूट नहीं मिलती रहे और गईस बैल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए जिसे जो भी हम वीडियो डालते हैं टाइम टी टाइम आपके पास पहुंसती रहे और उस प्रजक्टिक रेगारिंग आपका कन्फीजन भी दूर होता रहे फिर भी गईस यदि आपको इस प्रजक्टिक रेगारि या किसी अधर प्रजक्टिक रेगारिंग किसी प्रजक्टिक की कोई भी जानकारी जाननी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं हम आपके लिए हमेशा एबलिबल रहेंगे आपकी साहता जरूर करेंगे सो गैस हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद